प्रेजेंटली आप लोग का JEE ADVANCED का एग्जाम नज़दीक आ चुका है, तो हम लोग थोड़ा पीवाईक्यू डिस्कस करेंगे। जैसे मैं एक आपका 2023 में आपका एक पीवाईक्यू डिस्कस कर रहा हूँ, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट पर बेस्ड है, राइट। इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, जैसे ये देखो आप प्रॉब्लम, आप आ, समझो एक ऐसा ना, ये एक्स वाई प्लेन ले लो आप, ये एक्स है, ये वाई है और ये आपका ओरिजिन है, ठीक है। और यहाँ पर ना एक डाइपोल दिया हुआ है, ये माइनस क्यू है, ये प्लस क्यू है, इसका जो कोऑर्डिनेट है जीरो कॉमा टू और ये आपका जीरो कॉमा माइनस टू और ये जीरो कॉमा प्लस टू, ये एम एम में दिया हुआ है, ठीक है, यूनिट, ठीक है स्टूडेंट, ये एम एम में दिया हुआ है। और ना यहाँ से एक पॉइंट दिया है पी, ये हंड्रेड कॉमा हंड्रेड, ये भी यूनिट एम एम में दिया हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से दिया हुआ है। और क्या है कि अभी देखो इसके चलते जो, जो तुमको पोटेंशियल दिख रहा है ना, वो we not दिया गया है और फिर डाइपोल को रोटेट कर दिया गया कुछ इस तरह से, उसका चार्ज को भी इस तरह से कर दिया गया है। अब ये इधर शिफ्ट कर गया वन से और इसका जो कोऑर्डिनेट हो गया वन कॉमा माइनस टू, ठीक है, ये यूनिट वगैरह वही सब है, एम एम वाली यूनिट है, ठीक है। इसको इधर शिफ्ट कर दिया वन से, ठीक है, और ये जो कोऑर्डिनेट हो गया तुम्हारा, बोलो इसका हो जाएगा माइनस वन कॉमा टू, ठीक है ना। मतलब ये जो है तुम्हारा, ये है आपका टू है, ये वन है, ये रूट फाइव हो जाएगा, ठीक है, ये भी आपका रूट फाइव हो जाएगा। तो नया डिस्टेंस भी बदल गया, ठीक है। तो अब जो इसके चलते जो पोटेंशियल है वो माना गया है वी। अब ये तुमको वी और we not में कंपेयर करना है, मतलब ये नया वाला वोल्टेज है वो we not का कितना टाइम्स है, ये क्वेश्चन है, ठीक है स्टूडेंट। तो ये जो आपका ये क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं इसमें, ये आपको प्योरली तो क्वेश्चन तो एनालाइज हो गया। ये देखिए ये आपका ये वाला जो डिस्टेंस है ये कितना है बच्चों, फोर है, और ये जो डिस्टेंस है तुम्हारा टू रूट फाइव है, ठीक है। और अगर ये मैं थीटा बोलूं तो साइन थीटा कितना हो जाएगा, बोलो, साइन थीटा हो जाएगा वन बाई रूट फाइव, ठीक है। और ये तुम्हारा cos theta is equal to two by root five, ठीक है। तो सारा हम, हम लोग निकाल चुके हैं। ये बीच का जो डिस्टेंस है टू रूट फाइव है, ठीक है। तो ये तो जो डेटा है अपने पास ये हुआ डी वन, पहले वाला जो दूरी है वो कितना है बच्चों, फोर, और डी टू ये कितना हो गया बच्चों, two root five, right, two root five. तो अब देख लो, अब आपको समझना है कि पोटेंशियल जो डाइपोल का जो पोटेंशियल होता है वो किस पर डिपेंड करता है, बोलो आप लोग। कोई भी डाइपोल का, जैसे कोई डाइपोल होता है ऐसा, तो ये थीटा है, तो यहाँ पर पोटेंशियल क्या होगा, K P cos theta by R square, ये आर स्क्वायर है, तो इसमें K Q D cos theta by R square, right, R square. तो देखो अपना जो क्वेश्चन था उसमें तो आर तो चेंज नहीं हो रहा है, क्योंकि बस उसको बीच से गोल रोटेट किया है, तो आर तो ये तो हमारा चेंज है, के तो क्यू भी नहीं चेंज हो रहा है, तो सिर्फ डिस्टेंस डी वन कितना था बेटा, फोर, और अभी डी टू ऐसे चढ़ा कर दिया था, उनका चार्ज माइनस क्यू और प्लस क्यू का कोऑर्डिनेट भी बदल दिया था, तो टू रूट फाइव, और वो जो इस तरह से आपका ये पॉइंट, ये मान लो आप अभी इसको थीटा ले लेता हूँ, तो ये तो हमारा 45 डिग्री, तो अब हमारा नया जो एंगल हो जाएगा थीटा प्लस 45। एक बार कॉस, अ, 45 लेंगे तो चलिए इसको हम लोग कंपेयर कर लेते हैं, मतलब ये कैसे बोलेंगे, तो D one, cos theta one और D two cos theta two, तो डी वन कितना है बच्चों बोलो, डी वन की वैल्यू कितनी है 4, कॉस थीटा वन, थीटा वन कितना था शुरू में 45 डिग्री, तो ये वन बाई रूट टू, और डी टू कितना है तुम्हारा टू रूट फाइव, ठीक है, two root five and cos, uh, 45 degree plus theta, ठीक है, तो ये तुम्हारा हो जाएगा, इसको जो ब्रेक करोगे तो cos 45 degree, uh, cos theta minus sine 45 degree sine theta, तो बोलो ये तो one root one by root two common हो जाएगा, और कॉस थीटा, कॉस थीटा का वैल्यू टू बाई रूट फाइव और minus one by root five, ठीक है, ये आ रहा है। तो फाइनली हमारा क्या हो गया, वन बाई, अ, रूट टू और, अ, into one by root five, ठीक है बच्चों। तो चलो आपका इसमें, अ, वैल्यू पुट कर दो, ये कितना हो जाएगा D one cos theta one और D two cos theta, two, तो theta four into one by root two और टू रूट फाइव, और ये कितना आ गया सॉल्व करने के बाद one by root two into one by root five, तो ये अपना गया, ठीक है, फोर से ये आपका टू चला गया उधर, और one by root two, one by root two, तो डी वन कॉस थीटा ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वी नॉट को, ये v is equal to two, तो v is equal to V naught by two, right. तो ये हो गया तुम्हारा आंसर। समझ में आ रही है बात? तो इस तरीके से भी और हम लोग पीवाईक्यूज वगैरह करेंगे। Okay, thank you.